साथियों जबरदस्थ ख़़र इस समय सुर्खियों में है और ख़बर है भारत में हुए इलेक्षन के बाद प्रधानमंदरी नरेंदर मोदी और जेपी नडडाजे के भविश्य को ले कर के ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूं क्योंकि हाल ही में प्रधानsmantri नरेंदर मोडी ने लगातार तीसरी बार प्रधानsmantri पद की शपत तो ले लेली, लेकिन इस शपत के साथ साथ ही उत्र प्रदेश में मिली BJP की हार, साथ ही पस्च्म बंगाल में हुई BJP की हार, और तो और जिस राम मंदिर को BJP अपने लंबे समय से चुनावी एजेंडे में रखकर चल रही थी, उस शहर आयोध्या में BJP का हार जाना, ये निश्चित ही BJP के लिए और भारतिय जनता पार्टी के साथ साथ भारतिय जनता पार्टी का जो वैचारिक संक्तन है RSS उसके लि लेकिन एक बड़ा प्रश्न ये छोड़ गई है कि उन चेत्रों में जहां BJP का कभी स्ट्रॉंग होल्ड हुआ करता था, हिंदी पट्टी चेत्र जहां पर प्रभु राम के लेकर के जो मूमेंट BJP ने चलाया था, उसके सबसे जादा लोग थे, अल्टिमेटली उन जाज् BJP को इतना नुकसान क्यों हुआ, चाहे फिर वो राजस्थान हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे फिर वो हरियाना हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो, इन सभी राज्यों में BJP को इतना नुकसान क्यों हुआ, और नुकसान हुआ यही कारण है कि BJP को गटबंधन में ज इसके बाद पूरा देश राम में था और ये लग रहा था कि अब अगर बीजेपी चुनाव लड़ती है तो ये आसानी से लेड़ स्लाइड विक्टरी पुराने दो बार से भी जादा निकाल ले जाएगी ऐसा क्या हुआ जिसके चलते ये गटबंधन पर मजबूर हुए लगभग ऐसा लगा कि सरकार नहीं बन रही होगी इन सब विशेओं पर आज के सेशन में चर्चा होगी क्योंकि बीजेपी क्यों हारी ये केवल बीजेपी के लिए सोचने का प्रशन नहीं है बीजेपी का जो है कि RSS बीजेपी की कार्यश एली से प्रसंद नहीं है और RSS प्रसंद नहीं है इसका सीधा सा अर्थ ये है कि वो कोई बड़ा परिवर्तन समाज में ला सकती है चुनावी जानकारों का और बहुत सारे मीडिया विसलेशकों का कहना है कि इस बार के चुनाव में बीजेपी बोले नहीं, हम देश की गारंटी चाहते हैं. जिस प्रकार से अयोध्या मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा को लेकर के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के द्वारा अपने आप को पुजारी के रूप में व्यक्त करना, साथ ही साथ ऐसे लोगों को हाल ही के समय पार्टी में श देना और हिंदुवादी थोट को बढ़ा कर आगे ले जाने वाली नुपुर शर्मा जैसे कारे करता और नेताओं को हाशिये पर बिठा देना, इससे RSS बेहत खफा है. इस बात को और ज्यादा बल मिलता है जब मोहन भागवत जी का हाल ही में नागपूर में बयान आता है और साथ ही साथ, जैसे शिवसेना का मुखपत्र है सामना, जैसे चाइना का मुखपत्र है ग्लोबल टाइम्स, ऐसे ही RSS का एक अखबार है जिसका नाम है Organizer, जो की अंगरेजी में लिखा जाता है, उस पूरे लेटर के अंदर BJP क्यों हारी और RSS के क्या भेद हैं या मत भ RSS चाले, तो क्या वाकई में सरकार से BJP को हटा कर या फिर सरकार में से BJP के नेता, जो की RSS को अवाइड कर रहे हैं, उन्हें हटा कर दूसरी सरकार बनाई जा सकती है, इस विशय को आज के सेशन में आपको समझना है, क्योंकि हाल ही में मोहन भागवत जी के जो बयान है, true सेवक is not arrogant, असल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी अपने बारे में अक्सर प्रधान सेवक कहते हैं, इस में मोहन भागवत जी का ये बयान, जो की RSS के प्रमुक हैं, और जो लोग नहीं जानते RSS क्या होता है, RSS का BJP पर क्या influence है, RSS का कहने का क्या मतलब है, वो आज क इस detail session में detail में समझ जाएंगे, लेकिन मोहन भागवत जी का ये बयान, कि एक सेवक जो होता है, सच्चा सेवक, वो arrogant नहीं होता, arrogant का मतलब एहंकारी नहीं होता, गुसेल नहीं होता, गमंडी नहीं होता, ऐसा बयान निश्चित ही सेवक टर्म को पकड़ कर, प्रधान सेवक मनीपूर हिंसा, जिसको साल भर से ऊपर हो चुका है, जिसको लेकर कि BJP के खिलाफ, इंडी अलाइंस ने जबरदस्त प्रचार किया, जिसमें उन्होंने ये कहा, कि मनीपूर जल रहा है, प्रधान मंत्री एक बार भी वहां नहीं गए हैं, प्रधान मंत्री ने मनीपूर को फिलहाल एक conflict देखने को मिल रहा है कहते हैं कि RSS से BJP का जनम हुआ था लेकिन अब बड़ा सवाल ये है कि बेटा क्या बाप से बड़ा हो गया है ये सवाल इसलिए पूछा जा रहा है चुनावी हलकों में क्योंकि इस प्रकार से राम मंदर जैसे मकारेकरम के बावजूद BJP बन कर काम करता रहा है क्या वो निषक्रीए रहा क्या उसने BJP को सपोर्ट नहीं किया क्या BJP का अती एहंकार ये समझ लेना कि हम सब कुछ सही कर देंगे या ये समझ लेना कि जो हमारे पास आएगा वो हमारी विचारधारा में मिल जाएगा, ये अती एहंकार इन दौनों में रिफ्ट की वज़ए बन गया है आज के बहुत सारे कमेंट से इसको समझेंगे, लेकिन पहले उन लोगों के लिए ये जानकारी जो RSS के बारे में नहीं जानते साथियों, एक दौर था जिस समय भारत के अंदर हिंदू-मुस्लिम के बीच में कन्फिलिक्ट क्रियेट होने लगा था हिंदू-मुस्लिम के बीच का कन्फिलिक्ट अगर इतिहास में चलकर देखा जाए तो 1905 में सबसे पहले तब हलाइ-लामलाइट में आया जब बंगाल विभाजन हुआ बंगाल विभाजन के समय बंगाल विभाजन में हिंदू-मुस्लिमों को लड़ाने का प्रयास उस समय एक दुर्जन व्यक्ति हुआ करता था जिसका नाम था लॉड करजन उसने किया था, क्योंकि अंगरेजों की नीती थी की फूट डालो और राज करो, फूट डालो राज करो की नीती को ध्यान में रखते हुए अंगरेजों ने भारत के हिंदू और मुसल्मानों को लड़ाना शुरू किया, बंगाल का विभाजन कर दिया और पूरवी बंगाल पस्चिमी बंगाल बना दिया, बंगाल का विभाजन हुआ, उससे पहले भारत में हिंदू-मुसलिमों के बीच में कभी इस प्रकार का रिफ्ट पैदा करने का अंग्रेजों ने प्रयास नहीं किया था, लेकिन वो इस बार इस प्रयास को करने में कामियाब हुए, प्रयास क के अंदर, यानि कि पंगाल विभाजन के बाद हुए मुसलिम लीग के गठन के चलते, वही मुसलिम लीग, यानि कि सोचकर देखिए एक छोटी सी चीज कितनी बड़ी नासूर बन गई, अंग्रेजों ने किस प्रकार से भारत के विभाजन के नीव डाली, खेर, 1906 के आगमन हो जाता है, गांधी जी भारत आकर के जब पहुचते हैं, उस समय पर भारत के अंदर अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन चलते हैं, जिनमें से खिलाफत जैसे अंदोलन प्रमुख होते हैं, और उन आंदलोनों के अंदर भारत अंग्रेजों के द्वारा मुसल्मान चाहते हैं संसद के अंदर तो बुले मुसल्मान ही मुसल्मान को वोट देगा मुसल्मान किसी अन्य जाती को अन्य धर्म को वोट नहीं देगा तो इस प्रकार से एक separate electorate की विवस्था अंगरे जोने 1909 में और कर दी थी यानि कि अब मुसल्मान और ज्यादा युनाइट होने लगे थे 1906 के अंदर मुसलिम लीक का गठन 1909 के अंदर सेपरेट electorate सेपरेट electorate यानि की मुसल्मान ही मुसल्मान को वोट देगा इस प्रकार का वोट देने लगेगा तो फिर धीरे धीरे वो अपनों के बारे में ही सोचने लगेगा इससे देश टूटेगा Congress ने इस बात का पुर्जोर विरोध किया लेकिन अंगरेज नहीं जुके वो इस बात को लेकर चलते रहे गलती Congress से कब हुई जब खिलाफत आंदोलन हुआ तो Congress ने जिस चीज का पहले विरोध किया था 1909 में इसको अब माननेता देदी माननेता देदी का मतलब ये हुआ कि अंगरेजों के खिलाफ मुसल्मानों का साथ पाने के लिए separate electorate जैसी चीज को भी Congress ने सही मान लिया कि ठीक है मुसल्मान मुसल्मानों को वोट दे लेकिन फिलहाल मिल जाओ हमें अंगरेज भगाने हैं हिंदु-Muslim एकता का ये जो प्रयास किया गया था इससे मुसल्मानों को ये समझ में आ गया कि अंगरेजों को भगाना प्रात्मिक्ता हो सकती है लेकिन अगर हम अपनी हितों का खयाल रखते हुए आगे बढ़े तो निश्चित ही एक दिन अपने लिए अलग देश बनाने में कामियाब हो जाएंगे समय बढ़ता गया अंग्रेज नहीं रुके उनने 1919 के अंदर मांटे क्यों चैम्स फोर्ड सुधार किये उसमें जो पहले मुसलमानों को सेपरेट एलेक्टोरेट दिया गया था अब अंग्रेजों को दे दिया सिखों को दे दिया धीरे धीरे सेपरेट एलेक्टोरेट यानि कि वो व्यक्ति अपनों को ही वोट देगा लोगों के अंदर फूट डालने का काम अंग्रेजों ने और इस तरह की परिस्तितियों को बनता हुआ देखकर हिंदूों को युनाइट करने के लिए RSS की इस्थापना की गई RSS यानि राष्ट्रिय स्वमसेवक संग केशव बलराम हैडगेवार ने RSS की इस्थापना 27 सितंबर 1925 के दिन दशहरे के अवसर पर नागपूर के अंदर की साथियों आज यह स्वमसेवक संग्धन दुनिया का सबसे बड़ा स्वमसेवक संग्धन बना हुआ है 2025 में इसके 100 साल पूरे होने वाले हैं नागपूर के अखाडों में यह संग तयार हुआ एक तरह से ऐसे समझेए कि जब सब अपने अपने लिए बाते कर रहे हैं तो हिंदू के लिए कौन बात करेगा इसके लिए एक संग्धन बनाया गया नाम इसका स्वमसेवी संग्धन क्यों रखा गया क्योंकि यह वालेंटरी लिथा यानि कि ऐसा ओर्गनाइजेशन था जिसमें किसी को कोई तंखा नहीं मिलेगी इसे केवल आइडियोलाजी मिलेगी यह विचार करेगा कि देश को यूनाइट कैसे रखना है क्योंकि अंग्रेज देश को तोड़ने का तमा प्रयास कर रहे हैं तो इन सबको एक कैसे रखना है इसके लिए RSS की स्थापना केशव बलराम हेडगवार जी के द्वारा 27 सितंबर 1925 को नागपुर के अंदर की गई RSS की स्थापना हो गई, RSS अपनी बाते रखना शुरू की, धीरे धीरे सांग्ठनिक छमताएं विक्सित होने लगी, 1925 में स्थापित हुई RSS, इतना एक्सपर्टाइज तो नहीं रखती थी राजनिती में जितना कॉंगरिस को था, यो कि कॉंगरिस तो पहले से चली आ र सालन कर रही थी, हेडगवार जी के द्वारा 17 लोगों के साथ मिलकर अपने ही जगे, अपने ही घर में बैठ करके इसकी स्थापना की गई थी, धीरे धीरे इसका संग का नामकरण हुआ, राश्ट्यस्वम सेवक संग 17 अप्रेल 1926 को इसका नामकरण हुआ, मेरे जनम दिव जी है, यानि जिस प्रकार से हेडगवार जी उस समय थे, आज इस पूरे RSS के सरसंग्चालक, अब ये RSS कितना बड़ा हो चुका है, इसके बारे में समझे, साथियों, इस समय RSS में एक करोड से जादा प्रसिक्षित सदश्य हैं, इंट्रेस्टिंग बात ये है, किसी को भ भी अलग से फैसिलिटी नहीं मिलती है, सभी लोग एक जैसी यूनिफॉर्म रखते हैं, एक जैसा विचार, राष्ट्र की एकता, भारत की एकता, हिंदु राष्ट्र की स्थापना, इस विचार को लेकर आगे बढ़ते हैं, संग परिवार में 80 से जादा सम विचारी और आनुशंगिक संग्ठन है, बस इस बात पर ध्यान दीजेगा, 80 से जादा सम विचारी, यानि कि एक जैसी थौट रखने वाले संग्ठन हैं, RSS के अंदर संग्ठन हैं, दुनिया के लगभग 40 देशों में RSS सक्रिये हैं, 56,000 से जादा दैनिक शाखाएं लगती हैं, शाख कि व्यायाम होना, राष्ट को कैसे एक लेकर आगे चलना है, इसकी गली चौराहे, नुकर चौराहों पर संग्ठन की शाखाएं लगती हैं, तरीब 13,000 सापताहिक मंडली होती हैं, 9,000 मासिक शाखाएं, मन्थ औन मन्थ ये लोग मिल करके चर्चाएं करते हैं, इसमें कोई कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, कि साब आप गए और आपने कोई रजिस्ट्रेशन करा लिया, नहीं, बस आप पहुंच गए इस आधार पर आपकी उपस्थिती मान ली जाती है, पचास लाग से जादा स्वम सेवक नियमित रूप से शाखाओं में जाते हैं, दे संग्धन हैं RSS के पास, एक करोड से जादा प्रसिक्षित सदश्य है, यानि कि ये वैसे प्रसिक्षित सदश्य है, जो कि परेड ग्राउड के ऊपर गंद तंत्र दिवस की परेड ग्रांड में परेड कर सकते हैं, इतने जबरदस तरीके से मार्च पास्ट करना, मतलब सरी के सौस्थव को बढ़ाने की exercise करना जानते हैं पूरी तरह प्रसिक्षन प्राप्त लोग हैं और जो देश के लिए काम करना चाहते हैं interesting बात देखिए यही जो ताकत है न यह BJP को स्थापित करने में काम आई थी अब आप पुछेंगे वो कैसे तो चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं यह जो 80 संग्ठन है इस पर ध्यान दीजेगा असल माइने में क्या हुआ जब यह RSS हिंदुवादी थौट के साथ आगे बढ़ने लगा इसी बीच में RSS versus Congress इनके बीच में conflict भी बढ़ने लगा क्योंकि Congress का प्रथम प्रयास था कि कैसे अंग्रेजों को बगाया जाए और RSS का प्रयास था कि कैसे हिंदुओं को लेकर एक किया जाए हिंदुओं की एक तक केवल हिंदुओं के बारे में विचार क्यूंकि एक तरफ Muslim League जब वो काम कर रही है तो हिंदुओं के लिए कौन सा संग्ठा ने बस ये thought के साथ आगे बढ़ते जा रहे थे और भारत को कैसे एक रखना है इस पर काम करते जा रहे थे महत्मा गांधी जी के जो प्रयास थे वो प्रयास मतलब जैसे कि आपको याद हो कि जब डायरेक्ट एक्शन डे Muslim League के द्वारा अनौंस किया गया पाकिस्तान की मांग को लेकर के भारत में बैंकर दंगे हुए तो गांधी जी उपवास पर बैट गए कि नहीं मेरे देश के मतबेद कई बार कई जगेओं पर कोट भी किये गए हैं कोई बात नहीं एक दिन महत्मा गांधी जी की हत्या हो जाती है महत्मा गांधी जी की जब हत्या होती है तो इस हत्या को संग से जोड कर रखा जाता है क्यों क्योंकि असल मायने में जिस व्यक्ति ने महत्मा गांधी जी जी को गोली मारी, तो कहा गया कि नातुराम गोड से संग के विचारों से प्रभावित है, और ऐसी इस्थति में संग को बेन कर दिया गया, और संग के जो सरसंग चालक है, जैसे फिल्हाल के लिए अज जब हम बात कर रहे हैं, तो सरसंग चालक मोहन भागवत जी हैं ऐसे उस समय के सरसंग चालक गुरू गोलवरकर जी को बंधी बना लिया गया ये वो दौर था जिस समय RSS को ये समझ में आने लगा कि हमने देश को एकिकरत करने के लिए हिंदु को यूनिफाइड करने के लिए प्रयास तो कूब कि लेकिन राजनीती में हमारा कोई भी इंटरफेरेंस नहीं है हम पर प्रतिबंद लगा तो हमारे पक्ष में खड़ा होने वाला कोई भी नहीं है अपनी बात रखने वाला देश के मंच पर बात करने वाला कोई भी नहीं है तब पहली बार RSS को रियलाइज हुआ कि नहीं हमें राजनीती में आने की आवशकता है हमारी एक विंग ऐसी हो जो राजनेतिक मंच पर राजनेताओं के सामने जाकर वाद विवाद करे और डिसकस करे कि नहीं आप गलत हैं आप हम पर गलत आरोप लगा रहे हैं राजनेती का अपना महत्व है ठीक है ऐसे ही आरेसेस को दूसरी बार जब देश में आपातकाल लगा तब बैन किया गया और तीसरी बार जब बाबरी मस्जिद विद्वंस हुआ उस समय पर भी आरेसेस को बैन किया गया ठीक है साब आरेसेस की बैन की कहानी सुनी अब आरेस से बीजेपी कैसे बनी उस पर चलते हैं और साथ ही साथ RSS पर से प्रतीबंद कैसे हटे कैसे RSS को इतनी इजद फिर मिलना शुरू हुई उस पर चर्चा करते हैं बात है 1962 की जब चीन ने धोके से भारत पर आकर्मन कर दिया उस समय पर RSS के कारेकरताओं के द्वारा जो की प् मदद के लिए उनको अपनी तरफ से रसद पहुचाना जहां जहां पीडित हैं उनको उपचार देना सरहदी इलाकों में पहुच करके सैनिकों के पास सहायता पहुचाना ये काम RSS ने किया मतलब सोचकर देखिए कि जिस समय सरहद पर युद्ध सैनिक लड़ रहा हो तब R RSS के प्रसिक्षित कारेकरता उनके मदद करने के लिए पहुच रहे हैं इस काम को ततकालिन प्रधान मंतरी नहरू जी ने नौटिस किया और ऐसा करते हुए 1963 में गंतंत्र दिवस की परेड में संग को बुलाया कि आप अपने द्वारा जो प्रसिक्षित शाखा के लोग है इन्हें लेकर आईए और इस परेड में जिस तरह से सैना परेड करती है ऐसे परेड करवाईए तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर 3500 से अधिक एक कॉंटिजेंट यहां पर स्वमसेवकों का एक यूनिफॉर्म में पहुचा और परेड ग्राउंड में प्रॉपर त इस समय पर इंदरा गांदी जी को बुला करके आरेसस के ही एकनात रणाडे हुआ करते थे जिन्होंने इस विवेकाणन शीला इसमारख का निर्मान किया था अर इंदरा गांदी जी से इसका वो करवाय था इनोगरेशन कर आए यानिक एक तरह से में इस्ट्रीम स्टीन बीजेपी की स्थापना का काम करते हैं, अब बीजेपी की स्थापना कैसे करनी है, इसके लिए क्या करें, इसके बारे में थोड़ा ध्यान से सुनें, देखिए अगर आप विकीपीडिया पर जाएंगे ना तो RSS के साथ जो जुड़े हुए और्गनाईजीशन से हैं, उनमे आप बीजेपी को सबसे ऊपर पाएंगे, यानि कि मैंने आपसे काना, 40 संग्ठन RSS से जुड़े हुए हैं, इनमें सबसे ऊपर आप बीजेपी को पाएंगे, कहते हैं कि जब RSS बैन हुई, 30 जनवरी 1948 को जब गांधी जी को गोली लगी, नाथूराम गोडसे से, तो उस सम नहीं हमारी जो जा करके अपनी बात रखे, राजनेतिक समर्थन दिखाए, और इसी बीच में जब ये thought process चली रहा था, तब एक और काम हुआ, और वो क्या था, भारत पाकिस्तान के बीच शरणार्थियों की सुरक्षा को ले करके, नहरूजी और लियाकत अली के बीच में समझाता हुआ, इससे नाराज होकर केंद्रिय उध्योग मंत्री हुआ करते थे, डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, और वो इस्तीफा देने के बाद गोलवरकर जी से जा कर मिले, मतलब एक प्रकार से ये समझेए, कि ग गोलवरकर और मुखर जी ने महसूस किया कि RSS को अब राजनेतिक आवाज की जर्वत है और साथ मिलकर भारतिये जन संग की स्थापना का ब्ल्यूप्रिंट तयार किया गया, यही कारण है कि 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली के रागुमल गल्स हाई स्कूल में जन संग का पहला राष्ट्रिय सम्मेलन बुलाया गया, शामा प्रशाद मुखर जी इसके अध्यक्ष बने और संस्थापक सदश्चों में संग प्रचारक, बलराज मधोक और दीन दयाल उपाध्याय जी स्वामिल हुए, यानि कि यदि यह कहा जाए कि BJP की स्थापना एक कॉंग्रेसी ने ताके द्वारा हुई थी, तो इसमें कोई दोराय नहीं होगा, शामा प्रशाद मुखर जी कॉंग्रेस छोड़ कर आए, और फिर उन्होंने आ करके इस पार्टी की स्थापना की, जनसंग के नाम से, अगर आप BJP की वेब साइट पर जाएंगे, तो सबसे पहले आपको यह दिखाई देगा, अपनी जर्नी में, 1951 भारत के जनसंग का उदय, और उस जनसंग के उदय के अंदर आप रागोमल गल्स हाई स्कूल का नाम सुनेंगे, दिल्ली के अंदर इसकी स्थापना, शामा प्रशाद मुखर जी के द्वारा प्रथम अद्यक्षता में की गई थी, इसलिए आपने नौटिस किया हो, तो बीजेपी की बहुत सारी योजनाओं में शामा प्रशाद मुखर जी का नाम होता है, या फिर दीन दयाल उपाध्याई जी का नाम होता है, अगर आप लोगों ने अपने बीजेपी के 2014 से और 19 की सरकारों को नौटिस किया हो, तो शाम प्रशाद मुखर जी और दीन दयाल उपाध्याई का नाम समझ में आ जाएगा, क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया, कि RSS की क्या कहानी है, कैसे कैसे ये काम चला, अब RSS ने बीजेपी को जन्म दिया, ये आपके सामने आ गया, कि भई, अब राजनेतिक चेतना विक्सित करनी है, RSS ने अपने बहुत सारे लोग प्रचारक बनाए, कि भई, RSS की बातों को सब के साथ साजा करना है, कोई व्यक्ति प्रचारक लेवल पर अगर पहुंचा है, तो फिर वो शादी नहीं करेगा, शादी शुदा है, तो वो परिवार के साथ नहीं रहेगा, देश के समर्पित हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से रीजनल और्गिनाईजर्स बनाए गए, छेत्रिय प्रचारक बनाए गए, मोदी जी भी RSS के ऐसे ही एक संभाग इस तरिये प्रचारक हुआ करते थे 1978 में, और उन्हें काम दिया गया सूरत और वडोधरा के RSS के काम काज को मोदी जी RSS के साथ चुड़े हुए थे, इसी कालखंड में मोदी जी को जनरल सेकेटरी बना करके भेजा गया, अब देखिए, बीजेपी के अंदर आज भी जो जनरल सेकेटरी रैंक का पद है ना, स्टेट लेवल पर या केंद्र लेवल पर, वो RSS का ही होता है, RSS का ही न इनका नाम 2012 में प्रस्तावित किया, कि चुकि मोदी जी प्रचारक रहे हैं, RSS की विचार जानते हैं, RSS के लिए राष्टर के लिए समर्पित हैं, इसलिए इनका नाम 2012 में राजनाथ सिंग जी के माध्यम से, गोवा अधिवेशन में 2013 में बुलवाया गया, राजनाथ सिं 2013, टेकनिकली अगर बात किया जाए तो आज से लगभग 11 साल पहले, यानि मोदी जी उस समय 62 साल के आसपास रहे होंगे, ये सामान तया इस तरह के नेताओं पर फोकस करते हैं, जो कम उम्रके हों, संग की विचारधारा, विचारधारा, हिंदू राष्टर की विचारधारा, देश को एक रखने की विचारधारा, एक चीज यहां पर और समझने की है, यहां पर हिंदू राष्टर का मतलब, अखंड भारत का मतलब, समावेशी विकास है, यहां पर ये अर्थ नहीं है कि हिंदू हिंदू रहेंगे, मुसल्मानों को बाहर निकाल दिया जाए, नहीं, यहां पर विचारधारा ये भी है कि जो मुसलिम भाई बहन है, वो भी उनके पूरवज भी हिंदू ही थे, वो तो माइगरेश, जो भार से आकरांता आये, उन्होंने उन्हें कनवर्ट कर दिया, RSS इस बात पर भी कई बार चर्चा कर चुका है, अखंड भारत की चर्चा म और यहां पर जो मुसलिम लोग भी है, वो कनवर्टेट लोग है, वास्त्विक्ता में जो असली आकरांता आये थे, जिनका धर्म लोगों ने अपनाया था, वो सुदूर छेत्रों से आये थे, बोले उनका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है साब, तो RSS के द्वारा आज की राजनिती में बहुत सारे लोगों को अल्रेडी बीजेपी में भीजा गया है, अब आप देखिए, नरेंदर मोदी जी को उठा लीजे, राजनात सिंग जी को उठा लीजे, नितिन गड़करी जी, वेनकाया नायडू जी स्वर्गी हो चुक है, बंदारू दत्यात्रे, श अब हुआ ये कि अब बीजेपी को राजनीती करने वाले लोग भी चाहिए थे, संग की विचारधारा अपनी है, लेकिन संग के कंडिशन्स तो बहुत टाइट हैं, बहुत प्रचारक लेवल का आदमी परिवार वाला ही नहीं होगा, ऐसी इस्थिती में अब प्रशन ये कि इस संग्थन को और बढ़ात कैसे दी जाए, तो बीजेपी में थौट के साथ, यानि देश के अंदर तेश की जो आइडियोलोजी है, जो आरेसस की आइडियोलोजी है, उसको बढ़ाते हुए, जो भी व्यक्ति इसमें आएगा उसका स्वागत है, इस तरह से भारतिय ज इतनात हो, चाहे हिमंत विश्व सरमा हो, ये वो लोग हैं जो कि आरेसस से तो नहीं है, लेकिन बीजेपी की आइडियोलोजी से हैं, और ये इस समय की पोजिशन्स पर बैठे हुए है, इतनी बात समझ में आ गई, तो ये समझ में आया कि बीजेपी आरेसस से कितना आरेसस ये कर कैसे जाती है, उसकी जो शाखाएं हैं जो प्रसिक्षित एक करोड से उपर कारे करता हैं, वो घर घर जाकर, परिवार परिवार जाकर लोगों को बताते हैं कि इस सरकार से आपको क्या लाब है, देश के लिए क्या अच्छा है, किस प्रकार से देश को चलना ये जो कारे करताओं की फौज है जो अनुशाशित फौज है, ये असल में बीजेपी की भी बैकबोन है, ये उनकी ताकत है, अब इस ताकत को क्या हुआ, बस यहीं से सारी दिक्कत है, असल में हाल ही कि समय पर बीजेपी और आरेसस की बीच में हलकी सी रिफ्ट देखी कभी आप लोगों ने जब साइकल चलाना शुरू किया हो, तो आपके पापा ने आपको साइकल चलाते समय पीछे से साइकल को पकड़ के रखा था ताकि आप गिर ना जाए, आप बढ़िया साइकल चलाए, आपको दिक्कत ना हो तो साइड में वील्स भी लगा दिये, ता ही हाल ही के दिनों में BJP और RSS में देखने को मिला है, नडड़ा जी का एक बयान, नड़ा जी जो कि अपने आप में RSS के कारे करता रहे, ABVP, अखिल भारते विध्यारती परिशद, जो कि RSS की सक, मतलब वो है, विध्यारती यूनिट है, उनके द्वारा हाल ही में एक बया गया हूँ, शायद में लेकर भी आया था, नडड़ा जी का बयान था, और उस बयान में इन्होंने ऐस तरह की एक लाइन बोल दी थी, कि हाँ, शुरू में हम अक्षम थे, थोड़े कमजोर थे, तब RSS की जरवत थी, आज हम बढ़ गए हैं, सक्षम हैं, तो BJP अब अपने आप चलते हैं, असल मायने में जिस RSS ने BJP को खड़ा किया, अब वही RSS को ये बात सुनने में मिले, कि सहाब हम तो अब अपने आप से चल लेते हैं, ये बात अपने आप में बहुत जादा नुकसान पहुंचाई, ये नुकसान पहुंचाई और इसके पीछे का बड़ा क इसके लिए रथ यात्रा निकाली थी, जन्ता को पूरा एकिकरत किया था, लेकिन राम मंदिर इनाउगरेशन में उन्हें ऐस्वस्थ बता करके उस जगे ले जाया ही नहीं गया, कहीं ऐसा ना हो कि राम मंदिर उधगातन में अडवानी जी पूरी लाइम लाइट ले ले कि देखो इनकी वज़े से राम मंदिर बना है, नमबर दूसरा, RSS ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को वहाँ पर पुजारी के भेश में खड़े होने का विरोध किया था, कि भाई आप इस पूजा को ना करें, ये काम संत महात्माओं का है, उन्हें करने दें, ले नहीं पहनी, राजपुतों ने सर पे पगड़ी नहीं बांदी कि जब तक मंदिर नहीं बन जायागा, हम ये प्रण लेते हैं, उन्हें आप सम्मान कारेकरम में बुलाईए, उन्हें बीजेपी ने इस कारेकरम के अंदर नहीं बुलाया, RSS ने बीजेपी से ये कहा था, र RSS की इस बात को भी बीजेपी ने नहीं सुना, साथ में ये भी कहा गया कि उन लोगों को इस कारेकरम में ना बुलाएं, जो राम को गाली देते आये हैं, लेकिन बीजेपी ने कई बॉलीवूड सेलिबरिटीज को भी इस इनागुरेशन के अंदर बुलाया, ताकि ये दि आप छूट गई, लेकिन राम असल में सब के हैं, RSS यही कहता है, RSS ने हमेशा से यही कहा और यही कारण है कि RSS और बीजेपी के बीच में मत भिन्निता आई, यही कारण है कि आयोध्या और उत्तर प्रदेश में जो कारेकरता RSS के थे, वो सक्रिये नहीं हुए, मंदिर न इतना प्रचार प्रसार हुआ, उस अयोध्या में बीजेपी हार गई, जिस उत्तर प्रदेश में यह पूरा मूमेंट चला, उस उत्तर प्रदेश में बहुत बुरी तरह से बीजेपी को शिकस्त का सामना करना पड़ा, यह वो कारण है जो हाल ही में मोहन भागवत जी के ब जी ने 10 जून को नागपुर के संग के कारे करताओं के विकास वर्ग के समापन में कहा, कि चुनाव राजनितिक और राजनितिक दलों के बारे में बात करते हुए कहा, कि जो मर्यादा का पालन करते हुए कारे करता है, गर्व करता है, किन्तो लिप्त नहीं होता, एहंकार नहीं करता वही सही माइने में सेवक कहलाता है यह दर्शाता है कि किस प्रकार से सेवक वर्ड पर यानि प्रधान सेवक वाली जो लाइन है मोदी जी की मतलब एक तरह से ये कि मोदी जी को RSS ने अपनी तरफ से प्रमोट किया अब मोदी जी RSS को क्रॉस कर रहे हैं ऐसा हिंट न्यूस चैनल वाले RSS चीफ की बात से निकाल रहे हैं जब चुनाव होता है तो मुकाबला जरूरी होता है इस दौरान दूसरों को पीछे धकेलना भी होता है लेकिन एक सीमा तक यह मुकाबला जूट पर आधारित नहीं होना चाहिए यहां पर ऐसे कई बयान जिने कई मीडिया चैनल ने जूटा बयान करार दिया बोले इस तरह की चीजें नहीं करनी चाहिए थे तो मोहन भागवत जी के द्वारा यह जो बात की गई यह नागपूर में कही गई संसद में सहमती बनाने पर प्रयास होना चाहिए विपक्ष को विरोधी नहीं प्रतिपक्ष कहिए जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं इस प्रकार से अगर सरकार कुछ कारे कर रही है और विपक्ष उस पर कुछ बात बोल रहा है तो उसे विरोधी के रूप में ना लें, उसे भी एक आइडिया लें, उसे भी कुछ सीखें और उन्हें भी साथ लेकर चलने का प्रयास करें RSS Chief के इस बयान के माएने, ये समझाने में परियापत हैं कि जो BJP इस समय कर रही है, वो एहंकार से युक्त होकर कर रही थी और उसका ही नतीजा उसे चुनाव परिणाम के अंदर भुगतना पड़ा, चुनाव ऐसे लड़ा जैसे मुकाबला नहीं युद्ध हो रहा हो, मरियादा का पालन करें, एहंकार ना करें, वही सच्चा सेवक कहलाता है और तो और महाण भागवजी के द्वारा मनिपूर भर भी वयान दिया गया, और उसमें कहा गया कि एक साल से मनिपूर शांती की रहा देख रहा है, आपको याद होगा ये मनिपूर का मामला बहुत जादा उठाया गया था, बीते दस साल में राज में शांती थी, लेकिन अचानक वहाँ गन कल्चर बढ़ गया, जरूरी है कि इस समस्चा को प्रात्मिक्ता से सुलजाया जाए, अब ये वाली जो बात आई, RSSS चीफ की इसके लोग मायने निकाल रहे हैं, और मायनों में सबसे बड़ा मायना यही है, कि BJP को जो लेंड स्लाइड विक्ट्री की पेक्षा थी, राम मंदिर बनने के बाद अगर वो नहीं मिली, जहां पस्चिम बंगाल के अंदर इतना जबरदस्त काम संग ने किया, वो आखरी मोमेंट पर एक्टिवेट नहीं हुआ, BJP अपनी कैलकुलेशन में ये लगाती रह गई कि हम यहाँ पर सबसे बड़ी पार् निकल कर आया कि इन्होंने अपनी पार्टी में ऐसे लोगों को टिकेट दे दिये, जो पहले BJP या RSS को गाली देते थे, हिंदूों को गाली देते थे, उन्हें अपनी सीट पर टिकेट दे दिया, इससे लोगों का मनोबल तूट गया, इनका कहना है कि जो कारेकरता आपके साथ लंबे समय से काम कर रहे थे, कहते हैं उत्तर प्रदेश में RSS के द्वारा दस लोगों का नाम सजेस्ट किया गया था टिकेट बटवारे में, लेकिन उनकी नहीं सुनी गई, ऐसे कारेकरताओं को जब इस प्रकार का भाव मिलेगा कि इतनी मेहनत के बाद उन्हें टिक मनिपूर पर इनके बयान के माइने हैं, कि RSS कुद ये कह रहा है कि नहीं, मनिपूर पर मामले को सुल जाना चाहिए, मनिपूर मामले पर हमने आल्रेडी कई सेशन्स किये हैं, आप जाकर अपनी पार्टशाला पर सुन सकते हैं, हमने पूरा डिटेल वहाँ पर आपको बता करता हूं को कि हां भई कारे करता हूं, एक्टिवेट होने का समय आ गया है, हो जाओ, कोई स्लीपर सैल नहीं है कारे करता, विचार धारात्मक रूप से जुड़े हुए साथ लोग हैं, वो विचार धारा से जुड़े हुए लोगों का मनोबल तूटता है, जब BJB का चीफ ये कहते हुए पाया जाए, अध्यक्ष ये कहते हए पाया जाए कि अब हमें RSS की जरुन नहीं एं, अगर कोई ये कह दे तो आप विचार कीजिए कि वो व्यक्ति जिसने ये बाते कही कि भाजपा को RSS के समर्थन की जरुवत नहीं है, नडड़ा जी का अध्यक्षपद जाना तै है और अगर BJP इस बात को समझती है कि RSS की नाराजगी का उन्हें नुकसान भुगतना पड़ा है, तो ये कयास लगाए जा रहे हैं कि किसी और संग के बड़े कारे क तो ये सारी बाते निकल करके आई, अच्छा, अब ये वो है और गनाइजर करके, वाईस ओफ दी नेशन करके, RSS का मुखपत्र है, यानि कि एक तरह से कहिए कि जैसे चीन का ग्लोबल टाइम से एक तरह से इनका अखबार है RSS का, उसमें ये प्रपर बात लिखी गई, क्य ये वर ड्यू टू मल्टीपल रिजन्स, थैंक्फुली इट हैस दी ओनेस्टी तो एक्सेप्ट इट्स शॉर्ट कमिंग से टेक करेक्शन एक्शन, करेक्टिव एक्शन, बीजेपी को सोचने की आवशकता है कि उसने इसी क्या गलतियां की थी, और गनाइजर के अंदर ये बबल फट गया, इस पर हमने अपनी तरफ से आप लोगों को प्रॉपर सेशन किया, जिसमें मैंने बताया है कि बीजेपी अपने ही हतियार से हारी है, मैंने इस पर आपको सोचल मीडिया का पूरा तरीका बताया था, ठीक है, इसके अंदर ये भी कहा गया, कि RSS के जो थारजी पना, यानि कि ये सोच लिया गया था कि जब राम मंदिर बना दिया है, बीजेपी ने कहा कि हमने तो अपनी तरफ से राम मंदिर बना दिया है, इस काम के मुवमेंट को अगर आपने खुद से अपने हाथ में ले लिया, तो ये आपके ओवर कॉन्फिडेंस को दर नेता हैं, वो इतने जादा बिजी हैं कि वो किसी का फोन नहीं उठा रहे हैं, किसी की बात नहीं कर रहे हैं, why are BJP elected MPs and ministers always busy, why they never visible in their constituencies, वो अपने छेतर में दिखाई नहीं पड़ते हैं, उनके को कोई message कर दिया जाए तो उसका जवाब नहीं मिलता है, इसी प्रकार से इन्होंने एक जो सबसे बड़ी बात उठाई ना वो महाराष्ट को लेकर उठाई, कि महाराष्ट में इने इतना नुकसान क्यों हुआ, बोले देखो, BJP और शिवसेना तो एक natural ally है, ये लंबे समय से साथ रहे हैं, बाला साहिब ठाकरे के साथ चले आ रहे हैं, लेकिन साहब आप लोगों ने NCP को भी अपने में मिला लिया, उनकी आवशक्ता क्या थी, सरकार तो BJP और शिवसेना से मिलकर बनी गई थी उनको साथ मिलाने से पार्टी कारेकरता का मनोबल तूट गया जिस NCP सरद पवार जी की पार्टी से तोड़ करके अजित पवार जी के ग्रुप को इधर लाया गया, बोले ये लोग तो पूरे टाइम का हम को गाली देते रहें, यानि RSS को, हिंदू के एक्टिविजम को, इनको हमेशा क्रिटिसाइज करते रहें, आप इनको अपने साथ बुला लिए, तो जो कारेकरता इनके खिलाफ रहा हमेशा, वो कैसे चार्ज हो जाए, आप किसी को भी बुलाए अपना बस पट्टा पहनाए, कहे कि अब ये हमारी विचारधारा से समर्तन रखते हैं, हम इनके साथ हैं, तो बुले, आप लोगों ने ये जो काम किया ना, इस से पूरी तरह से लोग, मतलब आप से नाराज रहें पीपल इंसल्टिंग राम एंड हिंदू धर्मा गैट ए रेड कार्पेट, वेलकम बटे यंग सीजन्ड नुपुर शर्मा इस स्कॉल्डड हार्शली और पब्लिकली बोले, जो लोग आपको गाली देते रहें, उनको तो आपने रेड कार्पेट पे बुला के सम्मानित किया, और नुपुर शर्मा जैसे जो कारे करता रहे, जिन्होंने आपके लिए इतना काम किया, उनको आपने पब्लिकली डाट दिया, आपको याद होगा नुपुर शर्मा का बयान, जिसके चलते हुए बीजेपी ने इन्हें अपने पद से बरखास्त कर दिया था, जबकि नुपुर शर्मा के बयान में ये बात बार-बार कही गई थी, कि नुपुर शर्मा ने जो भी बाते कही, वो हदीज को ध्यान में रख कर कही थी, जो आल्रेडी हदीज में लिखा हुआ है, मुसलिमों के टेक्स्ट में लिखा हुआ है, वहां से बाते लिखी गई थी, उसके बावजूद कोई भी उसके साथ आकर खड़ा नहीं हुआ, अगर उसने मिस्टेक की थी, तो क्या उसको इस तरह से टीट करना चाहिए था, बोले यही कारण था कि BJP का जो कारे करता इनके लिए करनाटका के अंदर, तमिल लाडू के अंदर, पस्चिम ना देना, टॉप लीडर्शिप की तरफ से यह मैसेज होना कि नुपुर शर्मा को अकेले लड़ाई लड़ने दो, ऐसी इस्थिती में और कारे करताओं का मनोबल तूट गया कि पार्टी हमारा साथ कभी भी छोड़ सकती है और ऐसी इस्थिती में कारे करता demotivate हो गया रही बात राम मंदिर के inauguration की, तो जो यह celebrities बुलाए गए थे, इन celebrities को लेकर के RSS एक मत नहीं था महरास्ट्रा पॉलिटिकल क्राइसिस को लेकर के भी यह बार-बार यह कहते रहे कि आपको उनकी पार्टी के लोगों को अपने साथ में नहीं बुलाना चाहिए था यह सारी बाते इनके द्वारा कही गई तो उम्मीद है कि यह सारी बात आपको समझ में आ जाए, अब बड़ा सवाल यह है, तो क्या RSS अब प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की जगे, अपने लोगों में जो प्रसिक्षित कारेशालाएं हैं, उनके अंदर किसी और व्यक्ती को प्रोजेक्ट कर रही है, तो देखिए जैसा मैंने आपसे कहा, कि इनका कोई WhatsApp ग्रूप नहीं है, जहां एक करोड़ लोगों को मैसेज भेज दिया जाएं, लेकिन अब एक अंडर करंट चलना शुरू हो रही है, और वो अंडर करंट क्या चल रही है, लोगों के बीच में कि मोहन भागवत जी आदितिनाथ से खुश हैं, योगी आदितिनाथ जो की, मतलब इस पूरी की पूरी विचारधारा को लेकर आगे चल सकते हैं, और भविश्य में जैसे कभी नरेंदर मोदी जी को प्रोजेक्ट किया गया था, आपको याद होगा कि योगी आदितनाथ जी को भी उत्तर प्रदेश का CM बनाने को लेकर कोई भी मत एकिता नहीं थी, लेकिन RSS Chief के इंटरफेर के बाद ही इन्हें CM बनाया गया था, ऐसे ही आप जब मैं आपको आज सेशन कर रहा हूँ कल की खबर है कि मोहन भागवत जी की आदितनाथ जी के साथ गोरकपुर में मीटिंग हुई है, अब गोरकपुर में नाम कभी यागे किया गया था गोआ अधिवेशन में, तो आने वाले समय में हो सकता है कि RSS लंबे समय को सोचते हुए, क्योंकि जब मोदी जी का नाम सजोष्ट किया था, तब वो 61-62 साल के थे, तो उस समय पर आज योगी आदितनाथ जी 50-55 साल के आसपास है, तो अगले 10-15 सालों के लिए कोई व्यक्ती पी-म पद पर रह सके RSS उस तलाश में अब निकल चुकी है और ऐसे में नाम योगी आदितनाथी का आ रहा है कि हो सकता है कि RSS अब इन्हें प्रमोट करें क्योंकि संग के कारे करता इस बात को स्विकार कर रहे हैं कि Public Acceptance इनका सबसे उपर होगा यदि यहां से आगे देखा जाता है ठीक है, बाकी अब आप इस विशह पर क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखें हाँ, RSS का एक बात और भी कहना है क्या RSS का कहना है कि यह सादूसंतों का काम है इसमें मरामलला की प्रान प्रतिष्ठा को राजिनेतिक नहीं, राष्ट्रिया आंदोलन बनाना था आपने इसको राजिनेतिक आंदोलन बना दिया RSS की सलह थी कि प्रान प्रतिष्ठा लोकसभा चुनाव के बाद हो, आपने पहले इसकी स्थापना कर दी, सादूसंत इनके खिलाफ हो गए, आप शंकराचारियों को साथ नहीं ले पाए, RSS में जो अतितियों की लिस्ट दी थी, BJP ने उसे नजर अंदाज कर दिया, पुजारी वाली छवी को लेकर RSS सहमत नहीं था, आदवानी जी को प्रान प्रतिस्था कारेक्रम से दूर रखने की कौशिश की गई, इस से RSS को खुश नहीं था, टिकेट बटवारे को लेकर, जो तरप्रदेश में पार्शाला.com पर मिल जाएगी, नमबर एक, और हमारे जो नोट्स हैं, जो हमारे कंटेंट में ये सब बाते जो लिखी हुई हैं, ये हमारे बुक्स में, जो हमारे अप्लिकेशन अपनी पार्शाला पर उपलब्द हैं, पार्शाला से आप ले सकते हैं,